नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel crazy study point पर। तो देखिए, हम simple interest यानी कि साधारण ब्याज जो टॉपिक है उसको हम स्टार्ट कर चुके थे, जिसमें हमने कुछ बेसिक चीज़ें पढ़ी थी और साथ में उसके 16 क्वेश्चंस को भी डिस्कस किया था। तो उसी को हम आज आगे कंटिन्यू करेंगे पार्ट टू में। तो स्टार्ट करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके जो बगल में बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लें, ताकि जब भी कोई नया अपडेट हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यदि कोई व्यक्ति आठ परसेंट की दर से कोई धन उधार लेकर अपने मित्र को ग्यारह परसेंट की वार्षिक दर से उधार देता है, इस प्रकार उसे दो वर्ष में नौ सौ रुपये का लाभ होता है, तो उधार लिया गया धन बताओ। तो देखिए, उस व्यक्ति ने आठ परसेंट की दर से क्या किया, धन को उधार लिया और उसने अपने दोस्त को दे दिया कितने परसेंट की दर से, ग्यारह परसेंट की दर से उसने उधार दे दिया। तो देखिए, इस प्रकार उसे तीन परसेंट का क्या होगा, यहाँ पर प्रॉफिट होगा। तीन परसेंट का क्या होगा, प्रॉफिट होगा, क्योंकि अपने उसके दोस्त से उसको जो ब्याज मिलेगा वो ग्यारह परसेंट की दर से मिलेगा, जबकि उसने लिया है आठ परसेंट की दर से। तो तीन परसेंट की रेट के कारण उसे क्या होगा, प्रॉफिट होगा। तो ये जो नौ सौ रुपये है ये तीन परसेंट की दर से, दर की वजह से उसको क्या हुआ है, लाभ हुआ है। कितने वर्ष में, दो वर्ष में। तो तीन परसेंट की दर से दो वर्ष का ब्याज है कितना, नौ सौ रुपये। और ब्याज निकालना हमें पता है कि मूलधन का आर टी परसेंट जो होता है वही क्या होता है, उसका साधारण ब्याज होता है। तो यहाँ पर देखिए, दर तो तीन परसेंट और समय दो वर्ष, तो कितना हो जाएगा ये छः परसेंट। मतलब ये जो नौ सौ रुपये है वो मूलधन का कितना परसेंट है, छः परसेंट है। और हमें मूलधन ही बताना है क्योंकि उधार लिया गया धन बताना है, मतलब मूलधन बताना है। और मूलधन जो होता है वो कितना होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। तो यहाँ पर देखिए छः परसेंट की वैल्यू दे रखी है हमें कितनी, नौ सौ, और एक परसेंट की वैल्यू यदि हम यहाँ से निकालें तो कितनी हो जाएगी, नौ सौ, और बटे में कितना हो जाएगा छः। और हमें मूलधन बताना है, मतलब वैल्यू बतानी है किसकी, सौ की। तो सौ से हम इसको क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। तो देखिए कितना हो जाएगा ये, तो ये छः से कैंसिल होगा एक सौ पचास, और एक सौ पचास को सौ से गुणा करेंगे तो आ जाएगा पंद्रह हज़ार रुपये। तो जो मूलधन है वो कितना हो जाएगा, पंद्रह हज़ार रुपये। तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो ये भी देखिए सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति साधारण ब्याज की दर को चार परसेंट से घटाकर तीन पॉइंट सात पाँच परसेंट कर देता है, तो वार्षिक आय में साठ रुपये की कमी हो जाती है, तो मूलधन बताइए। तो यहाँ पर देखिए उसने रेट को चार परसेंट से घटाकर, चार परसेंट से घटाकर कितना कर दिया, तीन पॉइंट सात पाँच परसेंट कर दिया है। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि उसकी रेट में जो कमी है वो कितनी हुई, zero point two five percent की। तो इसी रेट में कमी के कारण उसकी जो वार्षिक आय है, एनुअल इनकम जो है, उसमें साठ रुपए की क्या हो गई, कमी हो गई। मतलब zero point two five percent की वजह से जो ब्याज मिल रहा था वो कितना मिल रहा था हमें, साठ रुपये मिल रहा था।
तो हमें यहाँ पर मूलधन बताना है। तो देखिए यहाँ पर वार्षिक आय मतलब जो समय है वो कितना है, एक वर्ष है। तो एक वर्ष में इस रेट की वजह से जो ब्याज मिल रहा था वो हमें कितना मिल रहा था, साठ रुपये मिल रहा था। तो हम बोल सकते हैं कि zero point two five percent की जो वैल्यू है, zero point two five percent की जो वैल्यू है वो कितनी है, साठ है। तो एक परसेंट की कितनी हो जाएगी, तो एक परसेंट की वैल्यू, तो एक ही निकालने के लिए साठ और ज़ीरो पॉइंट टू फाइव से क्या करेंगे इसको डिवाइड, और हमें मूलधन बताना है मतलब हंड्रेड परसेंट की वैल्यू हमें यहाँ पर बतानी है। तो कितना हो जाएगा, तो सौ से हम इसको क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे, तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव और गुणा में आ जाएगा कितना, सौ। तो यहाँ पर देखिए इस यदि इस पॉइंट को हटाएंगे तो हम गुणा में लगा देंगे कितना, सौ, क्योंकि दो संख्या के बाद पॉइंट था तो हम सौ से क्या करेंगे, गुणा करेंगे। तो यहाँ से देखिए पच्चीस से कैंसिल हो जाएगा कितनी बार, चार बार, और इसको जब गुणा करेंगे तो छः को चार से गुणा करेंगे चौबीस और तीन जीरो है, तो चौबीस हज़ार रुपये जो है वो हमारा क्या हो जाएगा, मूलधन। तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोनों ही जो क्वेश्चन है वो एक ही टाइप के क्वेश्चन थे, उसमें उसको लाभ हो रहा था, जबकि यहाँ पर इसमें क्या हुई है, साठ रुपये की कमी हुई है। तो ये साठ रुपये की कमी किस वजह से हुई है, क्योंकि रेट को चार परसेंट से घटाकर तीन पॉइंट सात पाँच परसेंट कर दिया, यानी कि zero point two five percent जो है वो ब्याज हमें कम मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, साधारण ब्याज की किसी दर से कोई धन चार वर्ष में बढ़कर दस हज़ार आठ सौ रुपये हो जाता है, जबकि उसी दर से सात वर्ष में बढ़कर चौदह हज़ार चार सौ रुपये हो जाता है, तो ब्याज की दर बताओ। तो यहाँ पर देखिए जो धन है वो चार वर्ष में, चार वर्ष में बढ़कर कितना हो गया, दस हज़ार आठ सौ रुपये, मतलब ये चार वर्ष का मिश्र धन है। और इसी प्रकार सात वर्ष में बढ़कर यही धन जो है वो चौदह हज़ार चार सौ रुपये हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए चार वर्ष और सात वर्ष दोनों में कितने साल का अंतर है, तो तीन साल का अंतर है। और इस तीन साल में जो मिश्र धन है इसमें कितने का अंतर हुआ है, तो चौदह हज़ार चार सौ में से दस हज़ार आठ सौ माइनस करेंगे तो ये आएगा छत्तीस सौ रुपये। तो देखिए हम यहाँ से बोल सकते हैं कि तीन वर्ष का जो साधारण ब्याज है वो कितना है, छत्तीस सौ रुपये, क्योंकि तीन वर्ष में ब्याज कितना मिला हमें, छत्तीस सौ रुपये मिला है। तो देखिए इसी के साथ आपको ध्यान रखना है कि जो साधारण ब्याज होता है वो यदि दर को चेंज ना किया गया हो तो साधारण ब्याज हर वर्ष क्या मिलता है, हमें समान मिलता है। तो तीन वर्ष का ब्याज यदि छत्तीस सौ रुपये है तो हम बोल सकते हैं कि यदि तीन वर्ष का साधारण ब्याज हमें छत्तीस सौ रुपये मिला है तो यहाँ से हम बता सकते हैं कि एक वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा हमारा, तो तीन से इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, बारह सौ रुपये। मतलब एक वर्ष में हमें ब्याज कितना मिल रहा है, बारह सौ रुपये मिल रहा है। तो सबसे पहले तो हम यहाँ से क्या निकालेंगे, प्रिंसिपल अमाउंट यानी कि मूलधन हम पहले निकालेंगे। तो यहाँ से देखिए मूलधन कैसे निकालेंगे, तो देखिए एक वर्ष का ब्याज हमें पता है बारह सौ रुपये है और चार वर्ष का मिश्र धन कितना है, दस हज़ार आठ सौ रुपये है। मतलब इस दस हज़ार आठ सौ में चार वर्ष का ब्याज यदि हम माइनस कर दें, चार वर्ष का ब्याज यदि हम माइनस कर दें तो हमें क्या मिलेगा, मूलधन मिलेगा। या हम यहाँ से भी निकाल सकते हैं कि सात वर्ष का मिश्र धन चौदह हज़ार चार सौ रुपये है, तो इसमें से यदि हम सात वर्ष का ब्याज माइनस कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, मूलधन मिल जाएगा। तो दोनों ही जगह से निकाल सकते हैं। तो देखिए यदि हम दस हज़ार आठ सौ में से चार वर्ष का ब्याज माइनस कर दें और चार वर्ष का ब्याज कितना होगा, तो एक वर्ष का बारह सौ है, तो चार वर्ष का निकालने के लिए इसको चार से गुणा कर देंगे। तो देखिए बारह सौ को चार से गुणा करेंगे तो आएगा अड़तालीस सौ रुपये। तो दस हज़ार आठ सौ में से अड़तालीस सौ माइनस करेंगे तो दस हज़ार आठ सौ में से अड़तालीस सौ माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा छः हज़ार रुपये। तो देखिए मूलधन हमें प्राप्त हो गया कितना, छः हज़ार रुपये। तो हम रेट आसानी से निकाल सकते हैं। तो देखिए दर कैसे निकालेंगे हम, तो देखिए दर होती है ब्याज गुणा सौ। तो अब देखिए हम ब्याज कितना लेंगे, ब्याज कितना लेंगे, तो देखिए यदि हम बारह सौ रुपये ब्याज लेते हैं तो समय एक वर्ष लेना पड़ेगा, छत्तीस सौ रुपये लेते हैं तो समय तीन वर्ष लेना पड़ेगा। यदि हम ब्याज अड़तालीस सौ रुपये लेते हैं तो फिर हमारा टाइम कितना हो जाएगा, चार वर्ष हो जाएगा। तो जिस जिस प्रकार से हम ब्याज रखेंगे उसी के अकॉर्डिंग हमें हमें समय को रखना होगा। तो देखिए रेट क्या होती है, ब्याज गुणा सौ। तो यदि हम ब्याज को लेंगे कितने, बारह सौ रुपये और गुणा में हो जाएगा कितना, सौ। तो ब्याज गुणा सौ और बटे में मूलधन, मूलधन कितना है हमारा छः हज़ार रुपये और गुणा समय, समय जो बारह सौ रुपये है ये कितने वर्ष का ब्याज है, तो ये एक वर्ष का है, तो समय रखेंगे हम एक वर्ष। तो देखिए दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, एक जीरो से ये एक जीरो कैंसिल आउट कर देंगे और छः से ये कैंसिल होगा दो बार, तो दो गुणा दस कितना हो जाएगा, बीस परसेंट। मतलब ब्याज की जो दर है वो कितनी है हमारी, बीस परसेंट है। तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो देखिए सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है कि कोई धन साधारण ब्याज से चार वर्षों में तीन सौ बहत्तर रुपये और छः वर्षों में चार सौ आठ रुपये हो जाता है, तो वह धन और ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। तो देखिए चार वर्ष में, चार वर्ष में जो है वो धन बढ़कर हो गया हमारा कितना, तीन सौ बहत्तर रुपये, और यही धन जो है वो छः वर्षों में बढ़कर हो जाता है चार सौ आठ रुपये, चार सौ आठ रुपये। तो यहाँ पर देखिए दोनों में जो टाइम गैप है वो कितने वर्ष का है, तो वो दो वर्ष का है, और दो वर्ष में के जो दोनों मिश्र धन है इनके बीच में अंतर कितने का है, तो चार सौ आठ में से बहत्तर यदि हम माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा ये, तो चार सौ आठ में से तीन सौ बहत्तर माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा छत्तीस रुपये। तो दोनों वर्षों के जो मिश्र धन है उनके बीच में जो अंतर है वो कितने का है, छत्तीस रुपये का है। मतलब दो वर्ष में हमें ब्याज कितना मिल रहा है, छत्तीस मिल रहा है। तो दो वर्ष का जो ब्याज है वो कितना हो जाएगा, छत्तीस रुपये।
तो हम यहाँ से बता सकते हैं कि एक वर्ष का जो ब्याज होगा वो कितना होगा, तो दो से डिवाइड करेंगे तो आएगा अठारह रुपये। तो सबसे पहले तो देखिए हम यहाँ पर निकालेंगे मूलधन। तो देखिए मूलधन कैसे निकालेंगे, तो देखिए हमें पता है कि चार वर्ष का जो मिश्र धन है वो कितना है, तीन सौ बहत्तर रुपये है। इसमें से यदि हम चार वर्ष का ब्याज माइनस कर दें तो हमें मूलधन मिल जाएगा। तो देखिए एक वर्ष का ब्याज अठारह रुपये है तो चार वर्ष का कितना हो जाएगा, तो चार से गुणा करेंगे अठारह को, तो अठारह चौक कितना हो जाएगा बहत्तर। तो तीन सौ बहत्तर में से बहत्तर माइनस करेंगे तो मूलधन आ जाएगा हमारा तीन सौ रुपये। यही चीज़ हम यहाँ से भी निकाल सकते हैं कि देखिए चार वर्ष का जो सॉरी छः वर्ष का जो मिश्र धन है वो कितना है, चार सौ आठ रुपये है। तो एक वर्ष का यदि अठारह रुपये है तो छः वर्ष का जो ब्याज है वो कितना होगा, एक सौ आठ रुपये। तो चार सौ आठ में से एक सौ आठ माइनस करेंगे तो भी मूलधन कितना आएगा, तीन सौ रुपये। तो मूलधन तो आ गया हमारा तीन सौ रुपये। तो देखिए ए और बी दोनों ऑप्शन में कोई भी हो सकता है। अब निकालेंगे हम यहाँ से ब्याज की दर। तो देखिए ब्याज की दर क्या होती है, तो ब्याज गुणा सौ। तो देखिए हम ब्याज लेंगे अठारह रुपये तो टाइम होगा एक वर्ष, छत्तीस रुपये लेंगे तो फिर हमें रखना पड़ेगा दो वर्ष। तो देखिए ब्याज गुणा सौ और बटे में मूलधन, मूलधन अभी हमने निकाला कितना तीन सौ और गुणा में दर और आगे क्या आएगा समय। और जो तीन सौ सॉरी अठारह सौ रुपये जो ब्याज है वो कितने वर्ष का है, एक वर्ष का है। तो हम समय रखेंगे कितना, एक वर्ष। तो देखिए दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा और तीन से कैंसिल आउट होगा अठारह कितनी बार, छः बार। तो जो रेट है वो कितनी हो जाएगी हमारी, छः परसेंट हो जाएगी। तो देखिए मूलधन तो तीन सौ रुपये और ब्याज की सॉरी रेट कितनी, छः परसेंट। तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वह धन ज्ञात करो जो पंद्रह प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष में बढ़कर दस हज़ार चार सौ रुपये हो जाता है। मतलब दो वर्ष का हमें क्या दे रखा है यहाँ पर, मिश्र धन दे रखा है कि जो धन है वो दो वर्ष में बढ़कर कितना होता है, दस हज़ार चार सौ रुपये होता है। मतलब जो दस दस हज़ार चार सौ रुपये है ये दो वर्ष के बाद का क्या है, मिश्र धन है। तो यहाँ पर देखिए रेट हमारी पंद्रह परसेंट है और समय दो वर्ष है, तो हमें पता है कि जो ब्याज मिलेगा वो हमें कितना मिलेगा, तो वो मूलधन का आर टी परसेंट ब्याज हमें प्राप्त होगा। तो यहाँ पर देखिए दर तो है पंद्रह परसेंट और समय है दो वर्ष, तो जो ब्याज है वो कितना मिलेगा हमें, तीस परसेंट मिलेगा। और हमें पता है कि मूलधन कितना होता है, हंड्रेड परसेंट होता है और तीस परसेंट ब्याज हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि दो वर्ष का जो मिश्र धन होगा वो कितना हो जाएगा, एक सौ तीस परसेंट, क्योंकि सौ परसेंट मूलधन और तीस परसेंट जो है वो उसका क्या है, ब्याज है। तो एक सौ तीस परसेंट जो है वो दो वर्ष का मिश्र धन हो जाएगा। और इसी की वैल्यू हमें क्वेश्चन में दे रखी है, कितनी दे रखी है, दस हज़ार चार सौ रुपये। तो हमें मूलधन बताना है, मतलब सौ परसेंट की वैल्यू यहाँ से बतानी है। तो देखिए एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो एक परसेंट की वैल्यू हम यहाँ से निकालेंगे तो एक सौ तीस से इसको डिवाइड करेंगे और यदि हमें मूलधन निकालना है मतलब सौ परसेंट की वैल्यू हमें यहाँ से बतानी है, तो सौ परसेंट की वैल्यू निकालनी है तो इसको गुणा कर देंगे हम किससे, सौ से। तो यहाँ से देखिए एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, तेरह से कैंसिल करेंगे तो देखिए तेरह अंटे एक सौ चार होता है, तो आठ और एक जीरो है और दो जीरो ये हैं, तो कितना हो जाएगा आठ हज़ार रुपये। तो जो मूलधन है वो हमारा कितना है, आठ हज़ार रुपये है। सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। सॉरी एक जीरो ज़्यादा लग गया यहाँ पर, तो आठ हज़ार रुपये जो है इसका यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आठ सौ रुपये का तीन वर्ष का मिश्रधन नौ सौ बीस रुपये है, यदि ब्याज की दर में तीन प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाए तो मिश्रधन क्या होगा। तो देखिए जो आठ सौ रुपये हैं ये तीन वर्ष में बढ़कर कितने हो जाते हैं, नौ सौ बीस रुपये। तो हम बोल सकते हैं कि जो तीन वर्ष का जो ब्याज है वो कितना है, एक सौ बीस रुपये है। नौ सौ बीस हो गए और मूलधन हमारा आठ सौ है, मतलब एक सौ बीस रुपये बढ़ गए हैं। तो तीन वर्ष का जो ब्याज मिला हमें कितना मिला, एक सौ बीस रुपये। तो हम कह सकते हैं कि एक वर्ष का जो ब्याज है वो कितना होगा, चालीस रुपये। तो यहाँ से देखिए हम दर निकाल सकते हैं, तो रेट हमारी क्या हो जाएगी, तो ब्याज गुणा सौ, तो चाहे तो आप एक सौ बीस रख लो ब्याज, तो हमें समय तीन वर्ष लेना होगा, और चालीस रुपये रखेंगे तो फिर एक वर्ष लेना होगा। तो ब्याज चालीस गुणा सौ और बटे में मूलधन हमारा कितना है, आठ सौ रुपये, और ये जो चालीस रुपये है वो ब्याज है एक वर्ष का, तो समय रखेंगे हम एक वर्ष। तो देखिए दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएंगे और आठ से ये कैंसिल होगा कितनी बार, पाँच बार। तो यहाँ से देखिए हमारी रेट कितनी आ गई है, रेट आ गई है पाँच परसेंट। तो देखिए क्वेश्चन बोल रहा है कि यदि हमने ब्याज की दर में तीन परसेंट की यदि हम क्या कर दें, उसमें वृद्धि कर दें, तो तीन परसेंट की यदि हम इसमें वृद्धि करेंगे तो हमारी जो नई रेट है वो क्या हो जाएगी, आठ परसेंट। नई रेट क्या हो जाएगी, आठ परसेंट हो जाएगी यदि हम इसमें तीन परसेंट की वृद्धि करेंगे। तो अब देखिए तीन वर्ष में हमें ब्याज कितना मिलेगा, तो तीन वर्ष में ब्याज कितना मिलेगा, तो देखिए मूलधन हमारा रहेगा आठ सौ, दर हमारी हो जाएगी आठ परसेंट और समय हमारा तीन वर्ष और बटे में आएगा कितना, सौ। तो देखिए दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएंगे और ये कितना हो जाएगा, आठ को आठ से गुणा करेंगे चौंसठ, और चौंसठ को यदि हम तीन से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ बानवे रुपये। तो देखिए अब हमें हमारा जो मिश्रधन है वो कितना हो जाएगा, तो आठ सौ रुपये हमारा मूलधन है और एक सौ बानवे रुपये यदि हमें ब्याज मिलेगा तो अब हमारा जो मिश्रधन है वो कितना हो जाएगा, नौ सौ बानवे रुपये। तो ए ऑप्शन जो है हमारे यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरा देखिए इस क्वेश्चन को हम डायरेक्ट भी कर सकते थे, इतना, इतनी चीज़ हमें करने की ज़रूरत यहाँ पर थी नहीं।
तो देखिए डायरेक्ट कैसे करते हैं हम, तो आप ऐसे देखिए तीन परसेंट की वृद्धि हुई है, मतलब तीन परसेंट की वजह से हमें ब्याज एक्स्ट्रा मिलेगा तीन वर्ष तक। तो हमें पता है कि जो हमारा ब्याज होता है वो क्या होता है, वो होता है आर टी परसेंट। तो देखिए रेट को हमने तीन परसेंट बढ़ा दिया तो तीन परसेंट की वजह से हमें ब्याज और मिलेगा तीन वर्ष तक, तो मतलब नौ परसेंट ब्याज हमें क्या मिलेगा, अब एक्स्ट्रा मिलेगा। और हमारा मूलधन कितना है, आठ सौ है, तो आठ सौ का नौ परसेंट यदि हम यहाँ से निकालेंगे तो वो कितना आएगा, तो वो आएगा बहत्तर रुपये। तो मतलब बहत्तर रुपये ब्याज हमें एक्स्ट्रा और मिलेगा। और पहले हमारा मिश्र धन कितना था, तो वो नौ सौ बीस रुपये था। अब इसमें बहत्तर रुपये हमें और ऐड करने पड़ेंगे क्योंकि हमें बहत्तर रुपये का ब्याज और मिलेगा क्योंकि हमने दर को तीन परसेंट बढ़ा दिया है। तो नौ सौ बीस में बहत्तर रुपये और जोड़ते तो हम बोलते कि अब हमारा मिश्र धन कितना हो जाता, नौ सौ बानवे रुपये। तो इस प्रकार भी हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अठारह प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से कोई धन स्वयं का चार गुना हो जाता है तो उतने ही समय में किस दर से वह धन स्वयं का नौ गुना हो जाएगा। तो उतने ही समय में, तो कितने समय में, जितने समय में अठारह परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से जो धन है वो चार गुना हुआ है। तो सबसे पहले हम यहाँ से क्या निकालेंगे, समय निकालेंगे। और समय निकालने के लिए हम क्या करते हैं, ब्याज गुणा सौ। तो देखिए जो धन था हमारा चार गुना हो गया, मतलब यदि हम मूलधन को एक माने तो वो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा, मतलब ब्याज हमें कितना मिला, तीन, एक से बढ़कर चार हुआ, मतलब ब्याज कितना मिला, तीन। तो ब्याज गुणा सौ और बटे में मूलधन, मूलधन कितना, एक, और गुणा दर कितनी है हमारी, अठारह परसेंट। तो देखिए तीन से कैंसिल आउट हो जाएगा छः बार, और दो से कैंसिल आउट करेंगे तो आएगा पचास बटे तीन वर्ष। तो समय कितना आ गया हमारा, पचास बटे तीन वर्ष। अब देखिए उतने ही समय में किस दर से वह धन स्वयं का नौ गुना हो जाएगा। नौ गुना होने का मतलब यदि मूलधन हमारा एक हो तो वो बढ़कर कितना हो जाए, नौ। तो यहाँ से हमें ब्याज कितना मिलेगा, आठ। तो यहाँ से हमें क्या निकालनी है, दर निकालनी है। तो देखिए ब्याज गुणा सौ, तो ब्याज इस बार हमारा कितना, आठ रुपये, और गुणा में कितना, सौ, और बटे में मूलधन कितना माना हमने, एक, और हमारा जो समय है वो कितना है, पचास बटे तीन। तो बटे का जो तीन है वो घूम के कहाँ चला जाएगा, ऊपर। तो देखिए पचास से कैंसिल आउट हो जाएगा कितनी बार, दो बार। तो सोलह आउट करेंगे तो आठ को दो से करेंगे सोलह, और सोलह को तीन से करेंगे तो अड़तालीस, मतलब दर हमारी कितनी आ जाएगी, अड़तालीस परसेंट। तो देखिए ये तो हमने सोल्व किया बिल्कुल बेसिक तरीके से। पहले हमने यहाँ से समय निकाल लिया और वही समय हमने यहाँ पर यूज किया क्योंकि बोल रहा है कि उतने ही समय में, तो हमने क्या निकाल ली फिर दर। तो देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन को हम डायरेक्ट भी सोल्व कर सकते हैं, तो इसकी भी हम आपको ट्रिक यहाँ पर बताएंगे। तो देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन में हमें एक तो दिया होगा गुणा, इस गुणा से हम निकालेंगे यहाँ पर ब्याज। गुणा से हम क्या निकालेंगे, ब्याज। और इसके अलावा हमें या तो दर दी होगी या फिर क्या दिया होगा, समय दिया होगा। तो देखिए सबसे पहले हमें क्या दिया था, चार गुणा। तो चार गुणा होने का मतलब ब्याज कितना, तीन। तो ब्याज हमेशा क्या होगा, उससे एक कम होगा। ऐसे देखिए नौ गुणा, इसका मतलब ब्याज कितना, आठ। और देखिए पहली में दे रखा था हमें दर दे रखी है अठारह परसेंट, और दूसरे में हमें दर को पूछा है, दूसरे में हमें दर को क्या है पूछा है। तो देखिए आपको क्रॉस देखना है, जिस तरफ की दोनों दी हुई है उनको हम क्या करेंगे, गुणा करेंगे। तो ये हो जाएगा आठ गुणा अठारह, और जो बच गया है उसका क्या देंगे, इसमें भाग देंगे। तो तीन से क्या करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे। तो देखिए तीन से कैंसिल आउट हो जाएगा कितनी बार, छः बार, और छः को आठ से गुणा करेंगे तो आएगा अड़तालीस परसेंट। तो इस प्रकार हम डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हैं। फिर से देख लीजिए क्या ट्रिक है। तो हमें गुणा दिया होगा, गुणा से हम निकालेंगे ब्याज, और एक हमें दिया होगा दर या समय। तो यहाँ पर देखिए चार गुणा मतलब ब्याज कितना, तीन, और इसके लिए दर कितनी थी, अठारह परसेंट। ऐसे ही नौ गुणा, तो नौ गुणा का मतलब ब्याज कितना, आठ, और इसके लिए हमें दर निकालनी है, तो हमें क्रॉस देखना है। तो देखिए इस तरफ के दोनों दिए हुए थे तो आठ गुणा अठारह, यदि इस तरफ के दोनों दिए होते तो फिर इनको हम गुणा करके ऊपर लिखते। तो आठ और अठारह ये दिए हुए थे तो आठ गुणा अठारह, और जो बच गया उसे क्या करना है, हमें डिवाइड करना है। तो दर आ जाएगी हमारी कितनी, अड़तालीस परसेंट। तो चलिए इसी प्रकार का एक क्वेश्चन और करते हैं। तो देखिए सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है कि साधारण ब्याज की किसी दर से बयालीस वर्ष में कोई धन स्वयं का आठ गुणा हो जाता है, तो उसी दर से वह कितने समय में स्वयं का तीन गुणा हो जाएगा। तो देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया होगा, गुणा दिया होगा, उसे हम क्या निकालेंगे, ब्याज निकालेंगे, और एक हमें दिया होगा या तो रेट या फिर टाइम। तो यहाँ पर देखिए पहले गुणा कितना है, आठ गुणा, आठ गुणा का मतलब ब्याज कितना, सात, और हमें समय दे रखा है कितना, बयालीस वर्ष। और आगे हमें दे रखा है तीन गुणा, तीन गुणा का मतलब ब्याज हमें कितना मिलेगा, दो, और इसके लिए हमें यहाँ पर समय निकालना है। तो देखिए इस तरफ के दोनों हमें दिए हुए हैं क्रॉस में, तो दोनों को गुणा करेंगे तो दो गुणा बयालीस, और जो बच गया उससे क्या करेंगे फिर हम डिवाइड करेंगे, तो सात से इसको क्या कर देंगे, डिवाइड। तो देखिए सात से कैंसिल आउट हो जाएगा छः बार, और छः को दो से गुणा करेंगे तो आएगा बारह वर्ष। तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। और बेसिक मेथड तो हमारा है ही कि सबसे पहले हम क्या करेंगे कि साधारण ब्याज की किसी दर से बयालीस वर्ष में कोई धन स्वयं का आठ गुणा हो जाता है, तो यहाँ से हम क्या निकालेंगे, दर निकालेंगे। तो उसी दर से जितनी दर यहाँ से आएगी उसी दर से कितने समय में वह स्वयं का तीन गुणा हो जाएगा, तो यहाँ से हम क्या निकालेंगे, फिर समय निकालेंगे, जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो उसी प्रकार का एक क्वेश्चन और करते हैं। देखिए यहाँ पर, तो 24% वार्षिक ब्याज की दर से कोई धन स्वयं का सात गुना हो जाता है, तो उतने ही समय में 40% की दर से वह स्वयं का कितना गुना हो जाएगा। तो देखिए हमें गुना दिया होता है, उसे हम क्या निकालेंगे, ब्याज निकालेंगे। और हमें क्वेश्चन में या तो रेट दी होगी या फिर टाइम दिया हुआ होगा। तो यहाँ पर देखिए कितना गुणा हो जाता है, सात गुना हो जाता है। तो सात गुना होने का मतलब ब्याज हमें कितना मिला, छः मिला, और जो दर है वो कितनी दे रखी है हमें, चौबीस परसेंट। ऐसे ही देखिए उतने ही समय में चालीस परसेंट की दर से वह स्वयं का कितना गुणा हो जाएगा। तो इस बार देखिए हमें क्या रेट दे रखी है, रेट दे रखी है चालीस परसेंट और हमें ब्याज का पता नहीं है। तो यहाँ पर देखिए इस तरफ के दोनों क्रॉस में दिए हुए हैं, तो हम गुणा करेंगे छः गुणा चालीस और डिवाइड करेंगे किससे, जो बच गया उसे डिवाइड करेंगे। तो देखिए चौबीस बच गया है, तो चौबीस से हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे। तो देखिए छः से कैंसिल आउट होगा ये कितनी बार, चार बार, और चार से इसको कैंसिल आउट करेंगे तो आएगा कितना, दस। तो देखिए हमें ब्याज मिला कितना मिला, दस, लेकिन हमें क्वेश्चन में दस ये नहीं पूछा है, हमें पूछा है कि वो कितना गुणा हो जाएगा। तो देखिए यदि हमें ब्याज दस मिला है तो गुणा कितना हो जाएगा, तो इसे एक ज़्यादा होगा, मतलब ग्यारह गुणा। तो देखिए ब्याज जब छः है तो गुणा कितना होता है, सात होता है, या उल्टा देखें कि सात गुणा होने का मतलब ब्याज छः और दस ब्याज का मतलब गुणा कितना, ग्यारह। तो ग्यारह गुणा हो जाएगा। बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसी राशि पर बारह वर्षों में बारह सौ रुपये साधारण ब्याज प्राप्त होता है। यदि मूलधन को चार वर्षों के बाद तीन गुना कर दिया जाए तो बताएं कि बारह वर्ष के अंत में कितना साधारण ब्याज मिलेगा। तो सबसे पहले तो आप ये देखिए कि जो हमारा ब्याज है वो क्या होता है। ब्याज हमारा होता है मूलधन गुणा दर गुणा समय और बटे में कितना आता है, सौ। तो देखिए आपको ध्यान रखना है कि यदि यदि हम मूलधन को जैसे दो गुणा कर दिया हमने तो ब्याज भी क्या हो जाएगा हमारा, दो गुणा हो जाएगा, क्योंकि डायरेक्ट क्या है इसके समानुपाती है। ऐसे ही जैसे मान लो कि दर को हमने पाँच गुणा कर दिया तो यदि ब्याज भी हमारा सीधा क्या हो जाएगा, पाँच गुणा हो जाएगा। मान लो समय को हमने आधा कर दिया तो ब्याज भी हमारा क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। मतलब जिस प्रकार से हम मूलधन दर और समय में चेंज करेंगे उसी के अनुपात में ब्याज में भी चेंज होता है। तो चार वर्षों के बाद में हम यदि मूलधन को तीन गुणा कर देंगे तो ब्याज भी हमारा क्या हो जाएगा, तीन गुना हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहले तो आप ये देखिए कि किसी राशि पर हमें बारह वर्षों में बारह सौ रुपये साधारण ब्याज मिलता है, कि बारह वर्ष में हमें साधारण ब्याज कितना मिलता है, बारह सौ रुपये मिलता है। और हमने बताया था आपको कि जो साधारण ब्याज है वो प्रत्येक वर्ष का क्या होता है, समान होता है। तो मैं बोल सकता हूँ यहाँ से कि एक वर्ष का जो ब्याज है वो कितना होगा, सौ रुपये होगा। एक वर्ष का ब्याज कितना मिलेगा हमें, सौ रुपये मिलेगा। अब देखिए यदि मूलधन को हम चार वर्षों के बाद तीन गुणा करें, मतलब चार वर्षों तक तो हमें सौ सौ रुपये ही मिलता रहेगा ब्याज। तो चार वर्ष, तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन हमारा दो भाग में डिवाइड हो गया है, एक तो चार वर्ष और टोटल बारह वर्ष थे तो एक आगे के आठ वर्ष।
तो देखिए चार वर्ष तक तो हमारा मूलधन में हमने कोई चेंज नहीं किया, तो हर वर्ष की वजह से सौ रुपये मिलता है, तो चार वर्ष में हमें कितना मिलेगा, चार सौ रुपये। चार वर्ष में कितना मिलेगा, चार सौ रुपये। अब देखिए चार वर्ष के बाद में हमने क्या किया कि मूलधन को तीन गुना कर दिया, तीन गुना कर दिया मतलब ब्याज भी हमें क्या मिलेगा, अब तीन गुना मिलेगा। तो पहले हर वर्ष सौ रुपये मिलता था, तो अब हर वर्ष हमें कितना मिलेगा, तीन सौ मिलेगा। और कितने वर्ष तक मिलेगा, आठ वर्ष तक। तो यहाँ से हमें कितने मिलेंगे, चौबीस सौ रुपये। तो देखिए यहाँ से टोटल कितना हो जाएगा, तो चार सौ और चौबीस सौ, तो टोटल हमें मिलेगा यहाँ से अट्ठाईस सौ रुपये। तो इस प्रकार हमें जो बारह वर्ष के अंत में ब्याज मिलेगा वो कितना मिलेगा, अट्ठाईस सौ रुपये। तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर से देखिए एक बार और बताते हैं हम आपको कि बारह वर्ष का जो ब्याज था वो बारह सौ रुपये था, मतलब एक वर्ष का आ गया सौ रुपये। अब हमने क्या किया कि चार वर्ष के बाद में यदि हम मूलधन को तीन गुना कर देते तो चार वर्ष के बाद में किया, इसका मतलब चार वर्ष तक तो हमें सौ सौ रुपये मिलेगा, तो चार वर्ष में मिले हमें चार सौ रुपये। और चार वर्ष बाद में हमने मूलधन को तीन गुना कर दिया, मतलब ब्याज भी अब हमें तीन गुना मिलेगा। तो पहले सौ रुपये मिल रहे थे, अब कितने मिलेंगे, तीन सौ रुपये मिलेंगे हर वर्ष। और कितने वर्ष तक मिलेंगे, आठ वर्ष तक, तो ये मिलेंगे चौबीस सौ रुपये। तो चौबीस सौ रुपये ये और चार वर्ष के चार सौ रुपये ये, तो टोटल कितने हो जाएंगे, अट्ठाईस सौ रुपये जो है हमें ब्याज प्राप्त होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो देखिए सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है कि छः वर्षों में किसी राशि पर पंद्रह सौ रुपये का ब्याज प्राप्त होता है। यदि दो वर्षों के बाद ब्याज प्रतिशत की दर दो गुनी कर दी जाए तो कितना साधारण ब्याज प्राप्त होगा। तो यदि हम दर को दो गुना कर देंगे तो ब्याज भी हमें क्या मिलेगा, दो गुना मिलेगा। तो सबसे पहले तो देखिए कि छः वर्ष में, छः वर्ष में हमें जो ब्याज मिल रहा था वो कितना मिल रहा था पहले, पंद्रह सौ रुपये। मतलब हर वर्ष कितना मिल रहा था हमें, मतलब एक वर्ष का यदि हम यहाँ से निकालें तो छः से डिवाइड करेंगे तो यह आ जाएगा दो सौ पचास रुपये। मतलब हर वर्ष हमें ब्याज मिल रहा था दो सौ पचास रुपये। लेकिन इस बार हमने चेंज कर दिया कि दो वर्षों के बाद में हमने ब्याज की प्रतिशत को दो गुना कर दें। यदि हम ब्याज की जो दर है उसको दो गुना कर देंगे तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन हमारा दो भाग में डिवाइड हो जाएगा। एक तो शुरू के दो वर्ष के लिए और टोटल छः वर्ष है मतलब बाद के चार वर्ष के लिए। तो शुरू के दो वर्ष के लिए तो हमने कोई चेंज नहीं किया, मतलब हर वर्ष हमें ढाई सौ रुपये मिलेंगे। तो दो वर्ष के कितने हो जाएंगे, तो दो गुणा दो सौ पचास, तो कितने हो जाएंगे, पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये। और अगले चार वर्ष के लिए हमने दर को दो गुना कर दिया, मतलब ब्याज भी हमें क्या मिलेगा, दो गुना मिलेगा। तो पहले दो सौ पचास रुपये मिल रहे थे, अब हर वर्ष कितने मिलेंगे, पाँच सौ रुपये मिलेंगे। और ये पाँच सौ रुपये कितने वर्ष तक मिलेंगे, तो चार वर्ष तक। तो यहाँ से कितने मिलेंगे हमें, दो हज़ार रुपये। तो अब जो टोटल ब्याज है वो हमें कितना मिलेगा, पाँच सौ प्लस दो हज़ार, मतलब टोटल जो ब्याज है अब हमें मिलेगा पच्चीस सौ रुपये। तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
सत्रह सौ पचास रुपये की एक राशि दो भागों में इस प्रकार विभाजित की जाती है कि पहले भाग पर आठ परसेंट की दर से वार्षिक साधारण ब्याज और दूसरे भाग पर छः परसेंट की दर से वार्षिक साधारण ब्याज जो है वो क्या है, बराबर है। तब प्रत्येक भाग पर ब्याज हमें बताना है। तो देखिए हमारे पास टोटल सत्रह सौ पचास रुपये थे, तो उनको हमने इसमें से कुछ भाग जो है वो हमने आठ परसेंट की दर से उधार दिया है। तो मान लिया हमने ए जो है वो आठ परसेंट की दर से उधार दिया है, जबकि जो दूसरा भाग बी है वो हम दे रहे हैं छः परसेंट की दर से उधार, और ए जो है वो दिया हमने आठ परसेंट की दर से उधार। और क्वेश्चन बोल रहा है कि दोनों ही भागों से हमें जो वार्षिक ब्याज है वो क्या मिल रहा है, बराबर मिल रहा है। तो यहाँ से हम देख सकते हैं ये ए मूलधन है और ये बी मूलधन है, मतलब दोनों ही मूलधन से हमें ब्याज क्या मिल रहा है, बराबर मिल रहा है। और हमें पता है मूलधन का आर टी परसेंट ही उसका ब्याज होता है। तो मतलब ए का आर टी परसेंट जो है, ए का आर टी परसेंट जो है ये बराबर होगा बी का आर टी परसेंट, बी का आर टी परसेंट। तो यहाँ से हमें दोनों मूलधन का अनुपात पता चल जाएगा। तो यहाँ से देखिए ए का, तो ए का आर टी परसेंट कितना हो जाएगा, दर है आठ परसेंट और समय है एक वर्ष, बराबर बी का आर टी परसेंट, तो बी का आर टी परसेंट, तो बी की रेट है छः परसेंट और समय है एक वर्ष, तो एक से गुणा करने की जरूरत ही नहीं है। तो यहाँ से देखिए दो से कैंसिल आउट होगा ये तीन बार और ये दो से कैंसिल आउट हो जाएगा चार बार। तो हम बोल सकते हैं चार ए ये बराबर होगा तीन बी के। तो यहाँ से ए और बी का अनुपात हम निकाल सकते हैं। तो देखिए ए और बी का अनुपात कैसे निकालते हैं, तो ए का अनुपात निकालना है तो ए को हम छुपा लेंगे, ए को छुपाएंगे तो देखिए बी दूसरी तरफ हमें कितना दिख रहा है तीन, तो मतलब ए का रेशो हो जाएगा तीन। और यदि हमें बी का निकालना है तो बी वाले को छुपाएंगे तो देखो कितना दिखेगा हमें चार, तो मतलब बी का अनुपात होगा कितना चार। तो यदि हमें जिसका अनुपात निकालना होता है उसको हम छुपा लेते हैं। तो ए का निकालना है तो ए को छुपाएंगे तो कितना दिखेगा तीन, और बी का निकालना है तो बी वाले को छुपाएंगे तो कितना दिखेगा चार, मतलब ए अनुपात बी कितना है हमारा तीन अनुपात चार है। तो यहाँ से देखिए टोटल कितना हो जाएगा तीन और चार सात, मतलब दोनों मिला के जो मूलधन है वो कितना होना चाहिए सात होना चाहिए। और क्वेश्चन ने हमें कितना दिया है सत्रह सौ पचास, तो सात की वैल्यू यदि सत्रह सौ पचास है तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो सात से डिवाइड करेंगे तो आएगा दो सौ पचास रुपये, मतलब एक यूनिट जो है वो दो सौ पचास रुपये के बराबर है। तो बताओ तीन किसके बराबर हो जाएगा, तो तीन बराबर हो जाएगा हमारा सात सौ पचास के, क्योंकि एक की वैल्यू दो सौ पचास है तो तीन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो यहाँ से देखिए एक का मूलधन हमें पता चल जाएगा कि एक, एक की जो वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी, तो एक का अनुपात तीन और एक की वैल्यू दो सौ पचास तो हो जाएगा सात सौ पचास। ऐसे यदि हमें बी का निकालना हो तो बी का निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, तो इसका अनुपात चार और दो सौ पचास, तो ये हो जाएगा एक हज़ार रुपये।
तो ये तो यदि हमें पूछा होता ए का और बी का मतलब जो मूलधन है वो पूछा होता तो सात सौ पचास रुपये और एक हज़ार रुपये, लेकिन हमने क्वेश्चन ने पूछा है कि प्रत्येक भाग पर ब्याज कितना मिलेगा, तो प्रत्येक भाग का ब्याज हमें यहाँ से निकालना है। तो या तो देखिए हम यहाँ से निकालेंगे या तो ए से या बी से, तो हमारी इच्छा है दोनों में से कहीं से भी निकाल सकते हैं। तो देखिए ए का मूलधन है सात सौ पचास और इसकी दर है आठ परसेंट, आठ परसेंट। तो देखिए यहाँ से ब्याज कितना आएगा, तो देखिए पच्चीस से कैंसिल आउट करेंगे ये चार बार, और ये पच्चीस से कैंसिल आउट होगा तीस बार, और तीस को सॉरी चार और है तो चार से कैंसिल आउट हो जाएगा आठ कितनी बार, दो बार, और तीस को दो से गुणा करेंगे तो साठ रुपये, मतलब ब्याज कितना मिलेगा हमें साठ रुपये। तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी को देखिए हम यहाँ से भी निकाल सकते हैं, तो बी से निकालें तो देखिए बी का मूलधन है एक हज़ार और इसकी रेट कितनी है छः परसेंट, तो बटे में छः, तो दो जीरो से देखो दो जीरो से कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो यहाँ से भी कितना आएगा साठ रुपये। मतलब प्रत्येक भाग से हमें ब्याज है वो क्या मिल रहा है, बराबर मिल रहा है, और कितना मिल रहा है साठ रुपये। तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, तो देखिए उसी टाइप का क्वेश्चन है कि छत्तीस सौ रुपये दो भागों में इस प्रकार उधार दिया गया कि पहले भाग पर तीन प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्षों में ब्याज, दूसरे भाग पर चार प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्षों में ब्याज समान प्राप्त होता है। तो चार प्रतिशत वार्षिक दर पर दिया गया मूलधन का हिस्सा क्या है? तो मान लिया हमने कि ये जो छत्तीस सौ रुपये हैं इसको हमने दो भागों में उधार दिया, तो पहला जो मूलधन है वो ए मान लिया और दूसरा मूलधन हमने मान लिया यहाँ से बी। तो देखिए पहले से हमें ब्याज होगा ए का आर टी परसेंट, तो आर टी परसेंट, तो देखिए पहले के लिए जो दर है वो तीन परसेंट है और समय है दो वर्ष, और ये बराबर होगा बी का आर टी परसेंट, और बी का जो रेट है वो चार परसेंट है और समय है वो कितना है तीन है। तो देखिए तीन से तीन तो कैंसिल आउट हो जाएगा और दो से कैंसिल आउट करेंगे इसको तो ये कितनी बार होगा दो बार। तो हम बोल सकते हैं कि ए बराबर होगा टू बी। तो यहाँ से हम ए और बी का अनुपात निकालेंगे। तो देखिए ए का अनुपात निकालना है तो ए वाले को छुपाएंगे तो कितना आएगा दो, और बी का अनुपात निकालना है तो बी वाले को हम छुपा लेंगे और बी वाले को छुपा लेंगे तो ए के गुणा में कितना है एक। तो मतलब ए और बी का अनुपात कितना है दो अनुपात एक, मतलब ए का हिस्सा है दो और बी का हिस्सा है कितना एक। तो देखिए टोटल कितना हुआ दो और एक तीन, मतलब जो तीन है वो किसके बराबर है छत्तीस सौ के बराबर है। तो यहाँ से यदि हम एक की वैल्यू निकालें तो तीन से डिवाइड करेंगे तो वो आएगा कितना बारह सौ, मतलब एक यूनिट बारह सौ के बराबर है। तो बी का हिस्सा तो हो गया बारह सौ और जो ए को उधार दिया था धन वो कितना हो जाएगा चौबीस सौ। तो देखिए क्वेश्चन ने क्या पूछा है कि चार परसेंट पर वार्षिक दर पर दिया गया मूलधन बताओ। तो चार परसेंट पर हमने किसको दिया था, तो हमने बी को दिया था। तो बी का कितना है मूलधन बारह सौ रुपये। तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
और ऐसे यदि हमें तीन परसेंट की दर पर दिया गया उधार धन दिया पूछा होता तो फिर हम बताते कितना, चौबीस सौ रुपये। यहाँ पर पूछा था कि चार परसेंट की दर पर दिया गया मूलधन का हिस्सा क्या है, तो वो है बारह सौ रुपये। तो सेम पिछले जैसे क्वेश्चन ही ये वाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक व्यक्ति ने पाँच हज़ार रुपये का कुछ भाग चार परसेंट की दर से और कुछ भाग पाँच परसेंट प्रति वार्षिक की दर से साधारण ब्याज पर निवेश किया। दो वर्षों के बाद कुल ब्याज चार सौ चालीस रुपये प्राप्त हुआ। तो उपरोक्त दरों में से प्रत्येक पर लगाई गई राशि का अनुपात बताएं। तो देखिए, यदि हमें कुल ब्याज दिया हुआ हो तो इस प्रकार के क्वेश्चन को हम मिश्रण वाली ट्रिक से सोल्व करेंगे। और मिश्रण में कौन सी ट्रिक हम यूज करते हैं, तो देखिए दो वस्तुओं को यदि हम मिलाते हैं तो पहली वस्तु एक तरफ और दूसरी वस्तु दूसरी तरफ, या हम बोल सकते हैं एक तरफ सस्ती दूसरी तरफ महंगी, और बीच में हम लिखते हैं उसका मिश्रण। बीच में क्या लिखते हैं, मिश्रण लिखते हैं। तो देखिए पहले तो पाँच हज़ार रुपये जो है वो चार परसेंट की दर से यदि हम उधार दे दें तो आपको ये मान के चलना है कि मान लो कि आपने पूरे के पूरे जो पाँच हज़ार रुपये हैं, पूरे के पूरे जो पाँच हज़ार रुपये हैं, यदि ये पूरे के पूरे पाँच हज़ार रुपये यदि हमने चार परसेंट की दर से दो वर्षों के लिए उधार दिया होता तो हमें ब्याज कितना मिलता। तो मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ, तो देखिए दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएंगे। सोल्व करेंगे तो आएगा चार दूनी आठ और आठ पंजे चालीस, मतलब टोटल हमें मिलता चार सौ रुपये। ठीक है, अब आपको मान के चलना है कि यदि हमने ये पूरे के पूरे जो पाँच हज़ार रुपये हैं, ये पूरे के पूरे जो पाँच हज़ार रुपये हैं, ये यदि हमने पाँच परसेंट की दर से उधार दिए होते तो मूलधन गुणा दर गुणा समय और बटे में आएगा कितना, सौ। तो देखिए दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ से कितना था, पाँच को पाँच से गुणा करेंगे पच्चीस और पच्चीस दूनी पचास और एक जीरो है तो हमें ब्याज मिलता पाँच सौ रुपये। अब देखिए हमें ना तो चार सौ मिला और ना पाँच सौ मिला, इन दोनों का मिश्रण मिला है और कितना मिला है वो चार सौ चालीस, तो वो हमें लिखना है दोनों के बीच में। बस इतना सा काम हमें करना है। तो देखिए डायरेक्ट हमारे पास क्या आ जाएगा, इन दोनों का अनुपात आ जाएगा। इन दोनों का अंतर निकाल के आपको इस तरफ लिखना है। तो पाँच सौ और चार सौ चालीस का अंतर कितने का हो जाएगा, तो ये अंतर है हमारा साठ का। ठीक है, और देखिए चार सौ और चार सौ चालीस इन दोनों का अंतर आपको लिखना है इस तरफ। तो चार सौ और चार सौ चालीस का अंतर कितने का है, यह है चालीस का। तो देखिए जीरो से जीरो कैंसिल आउट और दो से कैंसिल आउट करेंगे तो आएगा तीन अनुपात दो। तो दोनों दरों पर लगाई गई जो राशि का अनुपात है वो हो जाएगा हमारा कितना, तीन अनुपात दो। तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो अनुपात तीन है ये चार परसेंट वाली दर के कारण है और जो दो अनुपात है ये पाँच परसेंट वाली दर के कारण है। फिर से देख लिए हमें क्या करना है हमें कि यदि हमें दोनों राशियों से प्राप्त होने वाला कुल ब्याज यदि हमें दिया हुआ है तो हम उसमें मिश्रण वाली ट्रिक यूज करेंगे। एक तरफ हम लिखते हैं सस्ता वाला, एक तरफ लिखते हैं महंगा और बीच में लिखते हैं दोनों का मिश्रण। तो हमें मान के चलना है कि पूरे के पूरे पाँच हज़ार रुपये यदि हमने चार परसेंट की दर पे दिए होते तो ब्याज मिलता हमें दो वर्ष में चार सौ रुपये। ऐसे यदि पूरे के पूरे पाँच हज़ार रुपये हमने पाँच परसेंट की दर पर दो वर्ष के लिए उधार दिए होते तो ब्याज मिलता हमें पाँच सौ रुपये। लेकिन अब हमें दोनों से प्राप्त हुआ है ब्याज, मतलब दोनों का मिश्रण मिला है, वो कितना है चार सौ चालीस। तो हमें दोनों का क्रॉस डिफरेंस निकालना है, तो इस तरफ से डिफरेंस आएगा कितना आएगा साठ, और चार सौ चार सौ चालीस का जो डिफरेंस है वो हमें इस तरफ लिखना है, वो आएगा कितना चालीस। दोनों का अनुपात निकालेंगे तो आएगा तीन अनुपात दो। तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मोहन ने सोहन को दो वर्षों के लिए छः सौ रुपये उधार दिए तथा राम को चार वर्षों के लिए एक सौ पचास रुपये उधार दिए। कुल मिलाकर नब्बे रुपये की ब्याज प्राप्ति हुई। यदि ब्याज की गणना साधारण ब्याज की दर से की गई हो तो ब्याज की दर बताइए। तो देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन को हम किस प्रकार सोल्व करेंगे। तो देखिए हमें बेसिक चीज़ यहाँ पर सोचनी है कि देखिए दो वर्ष में, दो वर्ष के लिए हमने कितने रुपए उधार दिए हैं, छः सौ रुपये। दो वर्ष के लिए हमने छः सौ रुपये उधार दिए, तो छः सौ रुपये का हमें दो वर्ष का जितना ब्याज मिलेगा उतना ही ब्याज हमें देखिए एक वर्ष के में प्राप्त करना हो, एक वर्ष में प्राप्त करना हो तो हमें जो मूलधन है, मतलब जो धन उधार दिया है वो उसका डबल देना पड़ेगा। डबल देना पड़ेगा मतलब बारह सौ रुपये देने पड़ेंगे। तो इसको हम इस प्रकार सोच सकते हैं कि छः सौ रुपये का जितना ब्याज हमें दो वर्ष में मिलता है वो हमें बारह सौ रुपये का एक वर्ष में ही मिल जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार देखिए कि चार वर्ष में, चार वर्ष के लिए हमने धन उधार दिया कितना, एक सौ पचास रुपये, एक सौ पचास रुपये। तो एक सौ पचास रुपये से जितना ब्याज हमने चार वर्ष में कमाया, यदि हम एक वर्ष में कमाना चाहते हैं, यदि हम एक वर्ष में कमाना चाहते हैं तो फिर हमें चार गुना धन उधार देना पड़ेगा, मतलब एक सौ पचास का चार गुना बोले हम छः सौ रुपये। तो मतलब एक सौ पचास रुपये का ब्याज हम चार वर्ष में कमा रहे थे, इतना ही ब्याज हम छः सौ रुपये का एक वर्ष में कमा सकते हैं। तो देखिए इससे क्या फ़ायदा हुआ, तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि एक वर्ष के लिए हमने बारह सौ रुपये उधार दिए और एक वर्ष के लिए हमने छः सौ रुपये उधार दिए, तो हम बोल सकते हैं कि टोटल हमने एक वर्ष के लिए कितने रुपये उधार दे दिए, अठारह सौ रुपये। बारह सौ प्लस छः सौ मतलब अठारह सौ रुपये। और इन्हीं अठारह सौ रुपये का हमने फिर एक वर्ष का दोनों से मिलाकर ब्याज कितना लिया हमने, नब्बे रुपये। और हमें ब्याज पता है कितना, नब्बे रुपये। तो अब हम आसानी से यहाँ से हम ब्याज की दर को बता सकते हैं। तो बताइए ब्याज की दर क्या होती है, तो ब्याज गुणा सौ, तो ब्याज तो है नब्बे और गुणा सौ, मूलधन हमें पता है कितना है अठारह सौ, और समय समय कितना हो जाएगा हमारा एक वर्ष, क्योंकि एक वर्ष का मूलधन है ये, और इसी एक वर्ष में ब्याज कितना मिला हमें नब्बे रुपये। तो यहाँ से देखिए दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएंगे और अठारह से नब्बे कैंसिल हो जाएगा पाँच बार, तो मतलब जो दर है वो कितनी आ जाएगी हमारी पाँच परसेंट। तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। हमने किया क्या, तो यहाँ पर देखिए हमने ये किया था कि दो वर्ष में, दो वर्ष के लिए हमने छः सौ रुपये उधार दिए थे, तो मतलब दो वर्ष के लिए आप छः सौ रुपये उधार दो, या हम इसी को कह सकते हैं कि एक वर्ष के लिए हमने बारह सौ रुपये उधार दे दिए। ऐसे देखिए चार वर्ष जो हैं, चार वर्ष के लिए हमने एक सौ पचास रुपये उधार दिए थे, मतलब एक सौ पचास रुपये का जो ब्याज हमें चार वर्ष में प्राप्त हो रहा था वही ब्याज हमें छः सौ रुपये का एक वर्ष में मिल जाएगा। तो यहाँ से देखिए दोनों का जब समय समान हो गया तो हम बोल सकते थे कि एक वर्ष के लिए हमने टोटल अठारह सौ रुपये दोनों को दिए और दोनों से ब्याज हमें कितना मिला नब्बे। तो यहाँ से हमने रेट आसानी से निकाल ली कितनी, पाँच परसेंट। तो ठीक है दोस्तों, यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके जो बगल में बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लें, ताकि जब भी कोई नया अपडेट हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और इसके जो किस्तों वाले क्वेश्चन हैं उनको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए thank you.